तो आफ जालाइब तेकर में केड静ने हुआ यहां से अपने पसे अगर अपने देह है यहां से अगर आपते है एपी में दो quantity होना चाहिए ठीक है characteristic quantity first term ठीक है एपी के first term को let's say मैं यह बोल देता हूँ और इसके common difference को अपन क्या बोल देते हैं डी ठीक है common difference को मैं यहाँ पर दी बोलता हूँ ठीक है तो अब 11th term क्या होता है इसके लिए अगर अपन 11th term क्या होता है यहाँ पर इसके वालू हो जाएगी ए प्लस 10 टी यह जगा ए प्लस 10 टी और अब इंहोंने गिवन है कि इसका रिसोज है वो क्या है 2u2 3 है क्या गिवन है यहाँ पर 11 डिवाएडड़ वाइए इसकी वैलुकर आपने पास तो बाई थी तो ए एलेवन की वैलु क्या है अपने पास ए प्लस 10 डि डिवाइड़ वाइए एटीन की वैलु क्या है ए प्लस 17 डि और इसका रिस्टों क्या वन अपने पास 2 बाई 3 यहां से अगर मैं ए और दी में रिलिशन निकालो क्रॉस मल्टिप्ले करके यहां अपने अपने बस 3 ए ब्लस 30 डी इस क्या यहां पर आजागा यह टू ए प्लस 34 डी यहां से अपने इसकी वैलु देखे तो ए और डी में रिलेशन आ जाएगा यह और इधर आजागा यह वैलू 4D होगा ठीक है अब अपन यहां से आगे अपन इसकी वैलू देते क्या निकालने को बोलाए find the ratio of 5th to 21st term तो अगर मैं A5 की वैलू यहां पर बोलू ठीक है तो A5 की वैलू क्या हो जाएगी यहां पर A5 की वैलू हो जाएगी A plus 4D ठीक है A plus 4D तो 4D की वैलू अगर मैं यहां पर पूट करो इस equation को अगर मैं 1 बोलू तो 4D की वैलू एक इक्वाल है तिया लाए यहां पर यहां यहाँ प्लस इसको अपन लिख सकते हैं 50-40 ठीक हो धाता 5-40 ति यहां से प्लस फाईव और पूस दिपन यहां पर इसको पूट करदेखते यहां यह पूट कर दिख सकते हैं और 21st तो इसका रिस्यों क्या जाएगा वन इस तो यहां से इसके सम का फॉर्मला देखते हैं इन पूला था कि इस तो यहां से अगर मैं एसं के लिए वायल देखों इसके लिए एसे के लिए इसके लिए ऐसके लिए था क्या पूट करेंगे टिटेर कि यहां पर यहां पे 2a plus 5-1 तो यह value आजाएगा 4d के equal तो इसको अगर आपने सिंप्लिफाइग करें यह आजाएगा आपने पस 5 by 2 और यह आजाएगा 2a plus 4d के value को आपने यह पूट कर सकते हैं यहां से तो 40 के value को मैं यहां पर यह पूट करता हूं तो यह value आजाएगा आपने बस 5 by 2 into 3a तो यह आजाएगा 15a by 2 यह आजाएगा इसके sum का value in terms of a और यहां पर यहां पर यहां पर प्लस 5 a.k. तो 20 के यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यह आजाएगा 21 into 7a divided by 2 अब अपन इसका क्या निकालना ratio ठीक है s5 divided by s21 ठीक है sum of first fifth term और sum of first 20 first term तो इसका ratio अब पन दोगे जाज़ेगा 15a by 2 divided by 21 into 7 divided by 2 यहां पर a भी है तो a by 2 से a by 2 तो cancel हो जाएगा इसके लिए value जाज़ेगा 5 upon 49 इसका ratio क्या जाज़ेगा यहां पर अगर अपने देखे तो s21 के value आज़ेगा अपने पास 5 इस तो 49